Hello friends, welcome to our YouTube channel current study centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोग एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ देने वाला हूं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आप लोग सभी को बता दूं कि जितने भी बच्चे railway का एग्ज़ाम दिए थे ना, जितने भी बच्चे railway के एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे, उन सभी बच्चों का फीस Refund वापस के रिगार्डिंग में एक अपडेट आ चुकी है। बहुत सारे बच्चों का क्या हुआ कि फीस वापस नहीं मिला है, क्योंकि railway को आप लोग का ये रूल है, आप लोग जो फॉर्म ऑनलाइन करते हैं अढ़ाई सौ रुपये और पाँच सौ रुपये दे के, ये आप लोग का रिफंडेबल फीस होता है। ये आप लोग का एग्ज़ाम के बाद से फीस वापस हो जाता था। बहुत सारे बच्चों का फीस वापस नहीं हुआ था, जिसके कारण से railway का मतलब ने नोटिस जारी किया है ये कि बहुत सारे बच्चों का फीस Refund हुआ, और जिनका जिनका फीस Refund नहीं हुआ था ना railway की तरफ से, उन सभी बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ ये आ चुकी है। फ्रेंड्स, फाइनली आप लोग का पैसा मिलने वाला है। आप लोग जल्दी से अपना Bank Modification Link जो अपडेट करने का बताया गया है, इसको अपडेट कर दीजिए, आप लोग का पैसा वापस आ जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को यही उसी नोटिस के रिगार्डिंग बताने वाला हूँ संपूर्ण जानकारी। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना इसके मैं आप लोग को ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में दे दूंगा। अगर आप लोग को इसके बाद भी कोई डाउट रहे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उसमें आप लोग को तुरंत रिप्लाई दूंगा। और इसका पीडीएफ फाइल आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से ज्वाइन करके आप लोग पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं इसका, ठीक है। देखिए, ये नोटिस जारी किया गया है भारत सरकार, रेल मंत्रालय, रेलवे भर्ती बोर्ड सूचना, ठीक है। केंद्रीकृत रोजगार सूचना संख्या RRC जीरो वन दो ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस, यानी कि लेवल वन पद, यानी कि ग्रुप डी वालों भर्ती बच्चों के लिए, ठीक है। ध्यानपूर्वक ध्यानकर्षण हेतु, ठीक है, अभ्यर्थियों के ध्यानकर्षण हेतु परीक्षा शुल्क की वापसी बैंक खाता विवरण को पुनः अपडेट करना, यानी कि बैंक खाते को क्या करना है ना आप लोगों को, क्योंकि देखिए आप लोगों को भी पता है कि railway का जब फॉर्म भरा गया था उस टाइम पे क्या हुआ था कि बच्चे अकाउंट नंबर डाले थे अपना, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चों का क्या हुआ कि बहुत सारे इस 2019 से लेकर के 2024 तक अब तक क्या हुआ था ना कि बहुत सारे बैंकों का जो कि मर्ज हो गया था, एक बैंक विलय हो गया था बैंकों का, कुछ बैंक कुछ का अकाउंट ही क्लोज हो गया था, कुछ का आईएफएससी कोड ही होता है सब चेंज हो गया था। तो बहुत सारे के बच्चों के साथ ऐसा प्रॉब्लम आया था, जिसके कारण से Refund पैसा नहीं हो पाया, ठीक है। इसके कारण से पुनः दोबारा से ना railway क्या की है कि Bank Modification जो लिंक अब Active कर, कर, कर दी है कि आप लोग अपना फॉर्म में बैंक का Modification जो है ना वो अकाउंट डिटेल्स उसका कर, आप लोग अपडेट कर लीजिए, ताकि आप लोग का पैसा Refund मिल जाए। जब मिल जाए तो आप लोग क्या करना है, जिनका भी पैसा वापस नहीं मिला था आप लोगों को क्या करना है सिंपल कि आप लोगों को लिंक पर क्लिक करके सिंपली अपना बैंक डिटेल अपडेट करना है। और देखिए आगे बताया गया है, सारा कुछ मैं नोटिस पढ़ के बता दे रहा हूँ आप लोगों को। देखिए क्या बताया गया है, केंद्रीकृत रोजगार सूचना संख्या RRC जीरो एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस के तहत परीक्षा शुल्क की वापसी के संदर्भ में रेलवे भर्ती बोर्ड नोटिस संख्या 2023 से इक्कीस चौबीस और ठीक है नोटिस दिनांक तेरह चार तेरह अप्रैल दो हज़ार तेईस से इक्कीस अप्रैल दो हज़ार तेईस और पाँच अप्रैल को क्रम से में सूचना सूचित किया कि गलत अपूर्ण बैंक विवरण के कारण बड़ी संख्या में उम्मीदवारों का Refund नहीं किया जा सका, इसलिए इसलिए उन उम्मीदवारों को जिनका Refund गलत या अपूर्व बैंक अपूर्ण बैंक विवरण के कारण नहीं हो सका है, अंतिम अवसर के रूप में बैंक विवरण को फिर से अपडेट फिर से अपडेट करने के लिए लिंक प्रदान की प्रदान करने का निर्णय लिया है। यानी कि बहुत सारे बच्चों का क्या हुआ था ना कि रिफंड पैसा नहीं हुआ है, जिसके कारण से कि देखिए यहाँ बोला है कि रिफंड नहीं किया जा सका है। और कितने बहुत सारे बच्चे ऐसे हुए जिनका कुछ या तो गलत भर दिए हैं, कैंडिडेट से कुछ गलती हुआ है, या फिर कोई बैंक का कुछ मर्ज हो गया, इसके कारण से कुछ प्रॉब्लम आया है, जिसके कारण से रिफंड नहीं हो पाया है। तो railway क्या किया, एक और अवसर दे रही है उन सभी बच्चों के लिए कि अपना वो बैंक का डिटेल्स अपडेट कर सके, सही सही सब कुछ भर सके। देखिए क्या बोला, जिन उम्मीदवारों का रिफंड अभी तक नहीं किया गया है उन्हें सलाह दी जाती है कि वो अपने बैंक खाते का विवरण को अपडेट करने के लिए इस अंतिम अवसर का उपयोग करें। यानी कि ये लास्ट अपॉर्चुनिटी आप लोगों को दी गई है, इसके बाद से railway की तरफ से कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाएगी। अगर आप लोगों ने इस बीच में भी अपना बैंक डिटेल्स अपडेट नहीं किया तो आप लोगों का पैसा फुल रिफंड नहीं किया जाएगा। ठीक है, देखिए आगे क्या बताया गया, आगे मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उम्मीदवार कुछ उम्मीदवारों ने परीक्षा शुल्क का भुगतान internet banking, credit card, UPI, debit card के माध्यम से किया था और, और लेन देन मोड के माध्यम से रिफंड की का विकल्प चुना था। ठीक है, वर्तमान में उनका इंटरनेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड क्या हुआ है कि बंद बंद हुआ या बदलाव हो गया है, जिसके जिसके कारण से बैंक द्वारा खाते का विवरण प्रदान नहीं किया जा सकता जा सका, रिफंड नहीं किया जा सका। ऐसे उम्मीदवारों को भी लिंक के माध्यम से अपने बैंक का विवरण अपडेट करना होगा। यानी कि जिसका जिसका पैसा रिफंड नहीं हुआ है ना, किसी भी कारण से हो, उन सभी बच्चों को दोबारा से क्या है कि रिफंड करना पड़ेगा। देखिए एक और तीसरा नंबर पॉइंट बताएगा, ऐसे उम्मीदवारों जिनका रिफंड अभी तक नहीं हुआ है वो पंजीकृत ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ईमेल एसएमएस भेजा जाएगा। दिए गए लिंक के माध्यम से बैंक का विवरण को भेजने देखिए भरने दौरान ओटीपी सत्यापन का भी आवश्यकता होगी। यानी कि आप लोग का रजिस्टर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक लिंक भेजा जाएगा, उसी लिंक से आप लोग का Modification Link Active होगा और आप ओटीपी डालकर लॉगिन कीजिएगा और लॉगिन के माध्यम से अपना बैंक डिटेल्स अपडेट कर देगा, जो भी रजिस्टर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होगा। ठीक है, उम्मीदवारों द्वारा सुनिश्चित करना करने का अनुरोध किया जाता है कि दर्ज किया गया बैंक विवरण का जो कि खाता नंबर और आईएफएससी कोड सही और उन्हें सबमिट करने से पहले बैंक का विवरण और आईएफएससी कोड को ध्यान से जांच लें। यानी कि आप लोग बिल्कुल केयरफुली भरना है, सही सही एकदम बैंक को आईएफएससी कोड ये, क्योंकि ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है, इसके बाद से railway कोई अपॉर्चुनिटी आप लोगों को नहीं देगी, ठीक है। उम्मीदवारों को यह ध्यान दिया जाना आवश्यक है कि सबमिट करने से उपरांत विवरण को संशोधित नहीं होगा। ठीक है, और उसके बाद से एक बार सबमिट आप लोगों ने कर दिया तो उसके बाद कोई बदलाव नहीं होगा। रेलवे भर्ती बोर्ड उम्मीदवारों द्वारा प्रस्तुत गलत विवरण के कारण रिफंड की विफलता के लिए जिम्मेदार हो, जिम्मेदार होगा। ठीक है, और ये रिफंड अब नहीं होगा ना तो इसके कारण जिम्मेदार railway नहीं होगी। ठीक है, आप लोग ये बता दिया गया। एवं इस संबंध में आगे उम्मीदवार को प्रचार प्रचार एवं विचार नहीं किया जाएगा। उसके बाद से कोई आप लोग का अपॉर्चुनिटी नहीं दिया जाएगा, इसके बारे में कोई भी आप लोग का सूचना नहीं दी जाएगी या फिर कोई इस पर बहस नहीं चलेगा। ठीक है, देखिए आगे क्या बताया गया है, लिंक रेलवे भर्ती बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट दिनांक छब्बीस चार छब्बीस अप्रैल 2024 सुबह 10 बजे से लेकर के पाँच मई देखिए पाँच मई शाम पाँच बजे तक उपलब्ध होगा। यानी कि रेलवे भर्ती की आधिकारिक वेबसाइट पर भी आप लोगों को ये लिंक मिल जाएगा। ठीक है, वहाँ से आप लोग मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी के माध्यम से ओटीपी डाल के आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। और ये आप लोग का छब्बीस तारीख से आप लोग का Modification Link Active हो रहा है और आप लोग का पाँच मई तक आप लोग का शाम को तक रहेगा। रेलवे भर्ती बोर्ड, अब उसके बाद एक आगे बोला गया है सेकंड नंबर पॉइंट में, रेलवे भर्ती बोर्ड के रिकॉर्ड के रिकॉर्ड से अभ्यर्थियों के विवरण को सत्यापन के बाद भी परीक्षा शुल्क वापसी के को कटौती के बाद स्वीकार्य है होगा, ठीक है। गलत, अपूर्ण या देर से किए जाने किए गए दावों का सर जो कि सरकारी तौर पर खारिज कर दिया जाएगा। और आप लोग लेट से सबमिट कीजिएगा तो आप लोग का ये खारिज कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। एक बैंक खाते में केवल एक ही रिफंड अनुमति होगी। यानी कि रेलवे भर्ती में क्या होता है ना, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि एक ही फॉर्म में भरते हैं, उसी अकाउंट में वो अपने जैसे कि दो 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 जो कि दो के दो भाई हैं जैसे, ठीक है, ए, ए, एक भाई अपना ही नंबर अकाउंट नंबर दे दिया और दूसरा जो उसका सेकंड जो ब्रदर है उसमें भी वो अपना ही अकाउंट नंबर दे दिया। था ऐसे किसी का ना इसी का आएगा पैसा ना इसी का आएगा पैसा, ठीक है। तो आप लोगों को कोई एक ही बैंक अकाउंट नंबर देना है एक एक, एक आईडी पे, ठीक है। उसके बाद बोला गया है, देखिए यहाँ पे बोला गया है कि अभ्यर्थी को यह सलाह दी जाती है कि अपडेट सूचना को रेलवे भर्ती बोर्ड वेबसाइट इतना पर नियमित रूप से देखते रहे। और उसके बाद आप लोगों को देखता रहे, पच्चीस चार दो हज़ार चौबीस के डेट में पब्लिश किया था ये नोटिस, ठीक है, कल के डेट में पब्लिश कर दिया गया है। और उसके बाद से छब्बीस तारीख से आप लोगों को यानी कि आ, मैं आप लोग को बता दूं आज से आप लोग का ये दस बजे से लिंक अभी एक्टिव हो चुका है, ठीक है। अब आप लोग चाहें तो अपडेट कर सकते हैं और अब अपडेट कर कर सकते हैं, चाहे अपना किसी भी rrb की वेबसाइट पे जाके link modification update bank update का डिटेल्स दे दिया गया होगा, अपडेट कर सकते हैं। और अगर आप लोग को मैं बता दूं फिर से कि आप लोग एक अकाउंट नंबर एक ही आईडी में डालिएगा, ठीक है, दो में डालिएगा फिर रिफंड नहीं होगा और इसका जिम्मेदार रेलवे नहीं मानी जाएगी, ठीक है। रेलवे ने साफ तौर पर बोल दिया ये कैंडिडेट को लास्ट अपॉर्चुनिटी दी जाती है और सारा कुछ डिटेल में क्लियर बता दिया गया है। मैं आप लोग को बताता हूँ फ्रेंड्स, कुछ भी डाउट अगर आप लोग को रहे ना रेलवे भर्ती से रिलेटेड, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, क्योंकि मैं खुद एक रेलवे सेलेक्टेड क्वालिफाइड कैंडिडेट हूँ, मेरे पास इस चीज़ का कंप्लीट एक्सपीरियंस आ चुका है। और मैं बता दूँ करीब इस भर्ती में एक करोड़ छब्बीस लाख लड़के अपीयर हुए थे और इसमें क्या हुआ, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका फीस रिफंड नहीं हो सका है, लाखों में स्टूडेंट्स हैं जिसका फीस रिफंड नहीं हुआ है। तो रेलवे उन, उन लोग सभी बच्चों के लिए दोबारा से मौका दे रही है, ठीक है। Modification bank link active हो चुका है, तो आप लोग जाके Modify कर सकते हैं अपना जो भी डिटेल्स गलत डाले हैं, जो भी प्रॉब्लम का आए थे कुछ, या फिर कुछ डिटेल्स हो गया बैंक की तरफ से मर्ज हो गया है, तो आप लोग अपडेट कर लीजिए ताकि आप लोग का फुल रिफंड फीस वापसी किया जा सके, ठीक है। इसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल बताया। और मैं आप लोगों को बता दूँ, इस चैनल को रेलवे भर्ती से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, जितना भी मैं बताता हूँ आप लोगों को, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के ही आधार पर बताता हूँ सारा कुछ। तो आप लोग अगर कोई डाउट रहे, कुछ भी प्रॉब्लम आए, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग को तुरंत रिप्लाई दूंगा। और आप लोग को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अब वीडियो को यहीं पर एंड कर दे। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.